छात्रों, हम Abhijyan shakuntalam के द्वितीय अंक का अध्ययन कर रहे थे, तो उसी क्रम में आगे देखिएगा। राजा, राजा दुष्यंत कहता है, सा प्रणाम, प्रणाम करके गच्छताम पुरो भवन्तौ, भवन्तौ आप लोग गच्छताम पुरो आगे चलें। अहम अपि अनुपदम आगत एव, अहम अपि मैं भी अनुग अनुपदम आगत एव आपके पीछे आ ही रहा हूँ। उभौ दोनों ऋषि कुमार विजयस्व आपकी विजय हो इति निष्क्रांतो, ऐसा कह करके निकल जाते हैं। राजा, राजा कहता है, माधव्य अप्य अस्ति शकुंतला दर्शने कुतूहलम। माधव्य, हे माधव्य, अप्य अस्ति शकुंतला दर्शने कुतूहलम, क्या शकुंतला को देखने के लिए उत्सुक हो? विदूषक विदूषक कहता है, प्रथमम सपरिवाहम आसीत। प्रथमम पहले, सपरिवाहम आसीत भरपूर उत्साह था। इदानीं राक्षस वृत्तान्तेन बिंदुरपि न अवशेषितः, परंतु इदानीं इस समय तो राक्षस वृत्तान्तेन राक्षसों की वार्ता से बिंदुरपि न अवशेषितः, एक बिंदु भी शेष नहीं रह गया है। राजा, राजा कहता है, माँ भेषी डरो मत, ननु मत समीपे वर्तिष्यसि, तुम तो मत समीपे वर्तिष्यसे मेरे साथ रहोगे। विदूषकः, विदूषक कहता है, एष राक्षसात् रक्षितो अस्मि, एष अब राक्षसात् मेरी राक्षसों से रक्षितो अस्मि रक्षा हो गई। प्रवेश, प्रवेश करके द्वारी कहा, द्वारपाल जो है कहता है, सज्जो रथो भर्तु विजय प्रस्थानम अपेक्षति। सज्जो रथो रथ तैयार है, भर्तु विजय प्रस्थानम अपेक्षते, भर्तु विजय महाराज की विजय यात्रा की अपेक्षते प्रतीक्षा कर रहा है। एष पुनः नगरात् देवीनाम अज्ञप्तिहरः कर्भक आगतः। एष यह पुनर्नगरात् नगर से अर्थात हस्तिनापुर से देवी नाम अज्ञप्तिहरा देवी का संदेश वाहक कर्भक आगतः कर्भक आया है।
राजा राजा कहता है, सादरम, आदर के साथ, किम अम्मा भी प्रेषितः? क्या माताजी ने भेजा है? द्वारिकः, द्वारपाल कहता है, अथ किम, और क्या? राजा राजा कहता है, ननु प्रवेश्यताम, शीघ्र ही प्रवेश कराइए। द्वारिकः, द्वारपाल कहता है, तथा जैसी आज्ञा। इति निष्क्रम्य कर्भकेण सह प्रविश्य, निकलकर पुनः कर्भक के साथ प्रवेश करके। एष भर्ता उपसर्प, एष भर्ता, ये महाराज राजमान हैं, उपसर्प पास जाइए। कर्भकः, कर्भक कहता है, जयतु जयतु भर्ता, महाराज की जय हो, महाराज की जय हो, देव्या आज्ञापयति, देवी की आज्ञा है। आगामिनी चतुर्थ दिवसे प्रवृत्त पारणो मे उपवासो भविष्यति। आगामिनी चतुर्थ दिवस दिवसे, आगामी चौथे दिन में मैं उपवासो मेरे व्रत की प्रवृत्त पारणो भविष्यति, पारणा होगी। तत्र दीर्घ आयुष अवश्यम संभावनीयेति, तो उस समय दीर्घ आयुष चिरंजीव आप अवश्यम संभावनीयेति, अवश्य में उपस्थित होकर सम्मानित करें। राजा राजा कहता है, इतस तपस्वी कार्यम इतो गुरुजन आज्ञा। इतस तपस्वी कार्यम, इधर तपस्वियों का कार्य है, इतो गुरुजन आज्ञा, उधर माता जी की आज्ञा, द्वयमपि अनित अनतिक्रमणीयम, दोनों ही अनुल्लंघनीय है। किम अत्र प्रतिविधेयम, इस संबंध में क्या करना चाहिए? विदूषक विदूषक कहता है, त्रिशंकु एव अंतराले तिष्ठ, त्रिशंकु एव, त्रिशंकु की तरह अंतराले तिष्ठ, बीच में लटके रहिए। राजा राजा कहता है, सत्यम आकुलीभूतो अस्मि, सचमुच आकुलीभूतो अस्मि, मैं व्याकुल हो रहा हूँ। कृत्ययोर्भिन्नदेशत्वाद्वेदी भवति मे मनः, पुरः प्रतिहतं शैले स्रोतोः स्रोतः स्रोतो वहो यथा। कृत्ययोर्भिन्नदेशत्वात्, दोनों कार्यों के भिन्न देशत्वात् अलग अलग स्थान में होने के कारण में मुझ दुष्यंत का मनः चित्त पुरः सम्मुख शैले प्रतिहतम पर्वत के कारण अवरुद्ध स्रोतोवह नदी के स्रोतः यथा प्रवाह की भांति द्वेधी भवति, द्विधा में पड़ गया है। नदी की धारा के सामने पर्वत के स्थित होने से वह दो धाराओं में विभक्त हो जाती है। ठीक इसी प्रकार राजा दुष्यंत अपना मन द्विधा में फंसा मानता है। तपस्वियों की रक्षा करना भी परम आवश्यक कार्य है और माता जी की आज्ञा अनुसार राजधानी में लौटना भी जरूरी है। इस कारण उसके मन में द्वंद्व चल रहा है। महाकवि कालिदास ने दुष्यंत के हृदय की द्विधा का मनोवैज्ञानिक चित्रण किया है। राजा विचिन्त्य सोचकर विचार करके कहता है, सखे त्वम अम्बया पुत्र इति प्रतिगृहीतः। सखे हे मित्र, त्वम तुम्हें अम्बया मेरी माता ने पुत्र इति प्रतिगृहीतः पुत्र के रूप में स्वीकार किया है। अतो भवान इतः प्रतिनिवृत्य तपस्वी कार्य व्यग्र मानसम माम आवेद्य तत्र भवती नाम पुत्र कृत्यम अनुष्ठातुम अर्हति। अतो भवान अतः आप, इतः प्रतिनिवृत्य यहाँ से लौटकर और तपस्वी कार्य व्यग्र मानसम माम माम मुझे, तपस्वी कार्य व्यग्र मानसम तपस्वियों के कार्य में व्यस्त मानस वाला आवेद्य बताकर तत्र भवती नाम पूजनीय जो माताजी हैं उनके पुत्र कृत्यम पुत्र द्वारा करणीय अनुष्ठातुम अर्हति कार्य को अनुष्ठातुम अर्हति संपन्न कीजिए। विदूषक विदूषक कहता है, न खलु माम रक्षोभीरुकम गणयसि। माम मुझे, रक्षोभीरुकम राक्षसों से डरने वाला ना गणयसी मत समझिए, अर्थात मैं राक्षसों से डरने के कारण राजधानी चला जाऊंगा ऐसा मत समझिए। राजा सस्मितम मुस्कुरा करके कहता है, कथम एतद भवति संभाव्यते। भवती आपसे एतत् कथम संभावयते, ऐसी संभावना कैसे हो सकती है।
विदूषकः, विदूषक कहता है, यथा राजा अनुजेन गंतव्यम तथा गच्छामि। यथा राजा अनुजेन गंतव्यम, तब तो जैसे राजा का अनुज जाता है तथा गच्छामि वैसे ही जाऊंगा। राजा राजा कहता है, ननु तपोवन उपरोधः परिहरणीय इति सर्वान् अनुयात्रिकान् त्वया एव सह प्रस्थापयामि। ननु तपोवन अपरोधः, तपोवन का उपरोध जो घेरा है, परिहरणीय दूर करना चाहिए, इति इसलिए सर्वान अनुयात्रिकांश सभी अनुचरों को त्वया एव सह तुम्हारे साथ ही प्रस्थापयामि भेज रहा हूँ। विदूषकः, विदूषक सगर्वम गर्व के साथ, तेन ही युवराजो अस्मि इदानीं संवृतः। तेन ही तब तो इदानीम अब युवराजो संवृतः अस्मि, मैं युवराज बन गया हूँ। राजा स्वागतम अपने मन में कहता है, चपलो अयम बटुः, यह ब्राह्मण बालक बड़ा ही चंचल है। कदाचित अस्मत् प्रार्थनाम अंतःपुरेभ्यः कथयेत। कदाचित कहीं अस्मत् प्रार्थनाम शकुंतला विषयक हमारी जो इच्छा है उसको अंतःपुरेभ्य पुरेभ्य कथयेत, अंतःपुर की रानियों से ना कह दे। भवतु ठीक है, एनम एवं वक्षे तो मैं इस प्रकार से कहूँगा। विदूषकम हस्ते गृहीत्वा प्रकाशम, विदूषक का हाथ पकड़कर प्रकट में, वयस्य ऋषि गौरवात आश्रमम गच्छामि। वयस्य मित्र, ऋषि गौरवात ऋषियों के प्रति आदर भाव होने से आश्रमम गच्छामि, मैं आश्रम में जा रहा हूँ। न खलु सत्यमेव तापस कन्यकायाम मम अभिलाषः। सत्यमेव सचमुच, तापस कन्यकायाम उस तपस्वी वाला जो शकुंतला है उसके प्रति मम अभिलाषा ना, मेरी कोई अभिलाषा नहीं है। पश्य देखो, क्वा वयम क्वा परोक्षम मन्मथो मृगशावही समम एधितो जनः परिहास विजल्पितं सखे परमार्थे न गृह्यताम वचः। सखे मित्र, वयम हम क्वा, सभी कलाओं में प्रवीण राजा दुष्यंत क्वा कहाँ? मृगशावई हरणों के बच्चों के समम सानिध्य में एधिता वृद्धि को प्राप्त परोक्ष मन्मथः काम भावना से रहित जनः सामान्य व्यक्ति क्वा कहाँ? परिहास विजल्पितम हँसी में कही गई वचः बात को परमार्थे न गृह्यताम सत्य रूप में मत ग्रहण कीजिए। विदूषक के विषय में राजा सोचता है कि वह वाचाल है, कहीं यह शकुंतला विषयक वृत्तांत का दुष्प्रचार ना कर दे। इसलिए राजा दुष्यंत उससे कहता है कि शकुंतला विषयक वार्ता को सत्य मत समझना, क्योंकि मित्रता, विवाह तथा प्रीति समान स्तर के व्यक्तियों में होती है। मुझमें और शकुंतला में आचार, व्यवहार, वेशभूषागत पर्याप्त अंतर है। इसलिए मेरे द्वारा पूर्व में कथित वार्तालाप परिहास मात्र समझना, इस वार्तालाप को कदापि सत्य मत समझना। विदूषकः, विदूषक कहता है, अथ किम, क्या ऐसी बात है, अर्थात आपका कथन उचित ही है। इति निष्क्रांतः सर्वे, ऐसा कह करके सभी निकल जाते हैं। इति द्वितीयो अंकः, इसी के साथ हमारा द्वितीय अंक समाप्त होता है।